चेक करो आवाज हमारी। ठीक है, ओके। तो हम लोगों ने क्या पढ़ा था कल? कल के डेट में एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस हम लोगों ने पढ़ लिए थे और आगे आज हम लोगों को पढ़ना है, तो आगे की चीजें हम लोग देखेंगे आज। कौन से बैच में अपलोड नहीं हुआ अमन, कमेंट करके जरा मुझे बताओ कौन से बैच की बात कर रहे हो आप? O level वाला पे, ठीक है, हम चेक करते हैं अभी क्लास लेकर के। ओके चलो थोड़ा सा हम लोग एप्लीकेशंस पे बात करेंगे, एप्लीकेशंस ऑफ कंप्यूटर। सबसे पहली टॉपिक आज की जो हम लोगों की है वो एप्लीकेशंस ऑफ कंप्यूटर की है, ठीक। देखो हैंड में थोड़ी सी चोट लगी है और कुछ नहीं हुआ है। चलो आज हमारा डे 3 है, ठीक है। और सबसे पहले हम देखेंगे applications ऑफ कंप्यूटर। किसकी बात करेंगे? एप्लीकेशंस ऑफ कंप्यूटर की बात करेंगे। देखो अगर मैं एप्लीकेशंस की बात करूं तो बेसिकली हर जगह हमारा कंप्यूटर यूज हो रहा है, हर जगह इस्तेमाल किया जा रहा है और इसके एप्लीकेशंस भी बहुत ज़्यादा लेवल पे हैं, बहुत अच्छे चीज़ों पे हैं कि कहाँ कहाँ किसकी किसकी वजह से ये आपका आगे बढ़ रहा है, क्यों आगे बढ़ रहा है, इन सारी चीज़ों को हम लोग थोड़ा सा देख रहे हैं, जान रहे हैं और पढ़ भी रहे हैं। तो सबसे पहले अगर हम एप्लीकेशंस की बात करें तो application में आपका कौन सा एक सबसे अच्छा और सबसे पहला जो आता है वो आपका आ जाता है वर्ड प्रोसेसिंग।
किसकी बात करें? वर्ड प्रोसेसिंग की बात करें। अगर हम वर्ड प्रोसेसिंग की बात करें तो word processing is the best option for applications of computer, क्योंकि हम लोग डेली रूटीन पे हर जगह हर तरफ से इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, हर मतलब एक अच्छे प्लेस पे इसका हम लोग यूज कर रहे हैं। तो और सबसे पहले जब कभी किसी इंस्टीट्यूशन में भी आप जाते हो तो वहां पे आपने एक चीज देखा होगा कि आप लोगों को सबसे पहले वर्ड प्रोसेसिंग सिखाया जाता है कि आप नोट पैड पे टाइपिंग कर लो, वर्ड पैड पे टाइपिंग कर लो, पेंट देख लो। बात समझ में आई? इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, चीजों को सबसे पहले हम वर्ड से सीखना शुरू करते हैं। और हम लोगों को चाहे रिज्यूम बनाना हुआ, बायोडेटा बनाना हुआ, छोटे से छोटा काम करना हुआ, बड़े से बड़ा काम करना हुआ, कुछ भी, सारी चीजें वर्ड प्रोसेसिंग पर ही निर्भर करती है। तो सबसे पहला और सबसे बेस्ट ऑप्शन जो आपका है वो क्या है? वर्ड प्रोसेसिंग का है। इस चीज को ध्यान में आप रखना। तो सबसे बढ़िया application क्या होगा आपका? वर्ड प्रोसेसिंग होता है, ध्यान रखना। जो daily day to day use हम लोग करते हैं, इसको क्या करते हैं, इसको हम लोग डे टू डे यूज करने का काम करते हैं। डे टू डे हम लोग क्या करते हैं, यूज करने का काम करते हैं। <clears throat> दूसरा आपका क्या हो जाएगा? दूसरा आपका हो जाएगा इंटरनेट। आज के समय में इंटरनेट की बात अगर मैं करूं तो इंटरनेट तो भैया दिल है सबका। क्या है? दिल है। दिल और जान सब कुछ इंटरनेट हो गया है। इंटरनेट ना चले तो रात में नींद नहीं आने वाली है, सारा काम रुक जाएगा, मॉर्निंग में गड़बड़ हो सकता है, कहने का मतलब दिन भी खराब हो सकता है। तो इंटरनेट से बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। और कंप्यूटर का जो बेस्ट एप्लीकेशंस में ये भी आता है इंटरनेट, क्योंकि इंटरनेट जो है वो 1970 से 1980 के बीच में अर्पानेट से स्टार्ट हुआ था। और आज के समय में हम लोगों के घर में नहीं, हम लोगों के पास नहीं, हम लोगों के पॉकेट में इंटरनेट हर जगह यूज कर रहे हैं। और बिना इंटरनेट को तो कोई काम ही नहीं होने वाला। मतलब इंटरनेट का होना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है, बिना इंटरनेट के काम नहीं चलने वाला। इस चीज को ध्यान में आप रख लो। तो internet is the most important thing. Internet की मैं बात करूं तो internet is the most important thing. और सबसे अच्छी बात यह है कि you can connect your computer to another computer. सबसे अच्छी चीज ये होती है कि आप एक जगह से दूसरी जगह पे कनेक्टिविटी बना सकते हो। तो यहां पे क्या लिख सकते हो, you can connect your computer to another computer. इसका मतलब क्या होगा कि एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर की जो हमारी कनेक्टिविटी बन पाती है वो किसके थ्रू बन पाती है? हमारे इंटरनेट के थ्रू बन पाती है। अगर इंटरनेट ना हो तो हमारी आपकी भी कनेक्टिविटी नहीं बन पाएगी। सही बात है कि नहीं भाई? सही बात है ना? कमेंट करके जरूर बताइएगा कि हम लोगों की कनेक्टिविटी अगर बन पाई है तो इंटरनेट के थ्रू ही बन पाई है। इंटरनेट ना हो तो कोई कनेक्टिविटी नहीं होने वाली है, सारी चीजों को डाउन करना पड़ेगा। <laughs> तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये भी एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। और दूसरा है हम लोगों का बैंकिंग। किसकी बात करेंगे हम लोग? बैंकिंग की बात कर लेते हैं। बैंकिंग की बात कर ले तो आजकल गवर्नमेंट भी इसको प्रेफरेंस दे रही है कंप्यूटर के मामले में बैंकिंग। क्यों भाई? क्योंकि सब लोग क्या कर रहे हैं, सब लोग आज के समय में मिनी बैंकिंग का यूज कर रहे हैं, नेट बैंकिंग का यूज कर रहे हैं। कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? कर रहे हैं ना। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि वो जानते हैं कि हम लोग अगर किसी ब्रांच में जाकर के लाइन लगाएंगे तो सुबह से शाम हो जाएगा, फिर भी हम लोगों का काम नहीं होने वाला, एक हफ्ते लग सकते हैं किसी काम को लेकर के। तो इस वजह से क्या है कि बैंक में कोई लाइन नहीं लगाना उचित समझ रहा है आज के समय में। क्या कर रहा है? डायरेक्ट इंटरनेट बैंकिंग का यूज कर रहा है, अपने घर में यूज कर रहा है। और मुझे लगता है कि 50 से 60% काम हम लोग इंटरनेट बैंकिंग से कर लेते हैं, 60% क्या 90% कर लेते हैं। हमें अगर कोई KYC update करवानी हो, नंबर चेंज करवाना हो, सिग्नेचर करवाना हो, बड़े बड़े काम अगर हम लोग बैंक में करवाने होते हैं तभी हम लोग क्या करते हैं, बैंक में जाते हैं। तो इस वजह से हम लोगों को भी nowadays also bank are providing mini banking, net banking. तो वो क्यों दे रहा है हम लोगों को? इसीलिए दे रहा है ताकि हम लोग उसका यूज कर पाए। ऐसे कह सकते हैं nowadays use mini banking और इंटरनेट बैंकिंग। ध्यान रखना इस चीज को। इसका मतलब ये होता है कि हम लोगों का इंटरनेट बैंकिंग यूज कर रहे हैं, डेली यूज कर रहे हैं और यूज भी करना चाहिए। हम लोगों को और भी सारी चीजों पे ध्यान नहीं देना चाहिए, क्योंकि बैंकिंग एक ऐसा सेक्टर है ना, बिना कंप्यूटर के तो काम ही नहीं चलने वाला, बिना कंप्यूटर के कोई काम नहीं होने वाला। ध्यान रखना इस चीज को। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा बैंकिंग सेक्टर हो जाएगा। इसके बाद हमारा नेक्स्ट की बात करें हम लोग तो नेक्स्ट में क्या कह सकते हैं, नेक्स्ट में कह सकते हैं हॉस्पिटल। किसके नाम से जानते हैं जी? हॉस्पिटल के नाम से जानते हैं। अगर हम हॉस्पिटल की बात करें, किसकी बात करें, हॉस्पिटल की अगर हम बात करें तो हम कह सकते हैं कि आज के समय में हॉस्पिटल का होना भी आवश्यक है, क्योंकि भाई बिना हॉस्पिटल के जिंदगी ही नहीं रहेगी। बात समझ में आई? और अगर हॉस्पिटल रहेगा तो उसमें कंप्यूटर जरूर लगा होना, बिना कंप्यूटर के हॉस्पिटल नहीं होने वाला है, क्योंकि आज के समय में सारी चीजें everything is depend upon computer. हमें एमआरआई करवाना है, हमें एक्सरे कराना है, हमें कोई भी जांच करवानी है, ब्लड का या सिटी स्कैन करवाना है, कुछ भी करवाना है, तो अगर कंप्यूटर नहीं है तो वो पॉसिबल ही नहीं है कि वो जांच हो पाए या ऐसा कोई काम हो पाए, पॉसिबल ही नहीं है, मतलब संभव ही नहीं है। ध्यान रखना इस चीज को। तो ये हमारा क्या होगा, इसको हम लोग क्या कहेंगे, हॉस्पिटल के नाम से जानते हैं। और ये हॉस्पिटल हमारे डेली यूज में भी आता है। बात समझ में आई? चाहे वो किसी पेशेंट को देखना हुआ या हम लोगों को कोई भी रिपोर्ट जनरेट करनी हुई। Use for patient and generate reports, हम लोग रिपोर्ट चेक करने के लिए भी आपका ये यूज होता है, ध्यान रखना इस चीज को। ऐसे ही बहुत सारे एप्लीकेशंस होते हैं जिसको हम लोग जानते हैं और देखते भी हैं, ध्यान रखना क्लियरली इस चीज को। आगे की बात अगर हम लोग करें तो इसमें और भी चीजें हम लोग देख सकते हैं। जैसे हम लोग क्या कहेंगे, हम लोग कहेंगे ऑडियो वीडियो जनरेटर की बात कर लो, रिकॉर्डर की बात कर लो। आज के समय में डिजिटल चीजें हैं, डिजिटल सारी चीजें, डिजिटल को हम लोग देख भी रहे हैं और डिजिटल को हम लोग जान भी रहे हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, ऑडियो वीडियो भी रिकॉर्ड करने का काम करते हैं। क्लियर? क्या करते हैं, ऑडियो वीडियो रिकॉर्ड करने का काम करते हैं। ऑडियो वीडियो हम लोग देखते हैं कैसे हम लोगों का होता है। तो हम लोग डिजिटल वीडियो ऑडियो कंपोजिशन लिख सकते हो आप ऐसे। बात समझ में आई? क्या लिख सकते हो, डिजिटल ऑडियो वीडियो कंपोजिशन, यानी कि हम लोगों को ऑडियो वीडियो कंपोजिशन में भी आपका ये यूज होता है, आपका ये इस्तेमाल होता है, इस चीज को ध्यान में रखना, ठीक है। यहां पे भी आपका यूज होता है और भी बहुत सारे जगहों पे यूज होता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ यहीं पे यूज होता है। हम लोगों के सबसे बढ़िया आज के समय हम लोग कह सकते हैं कम्युनिकेशन में, किसकी बात कर लो आप, कम्युनिकेशन की बात कर लो, ठीक है। तो कम्युनिकेशन में आज के समय में इस्तेमाल किया जा रहा है, संचार का माध्यम हम लोगों का कंप्यूटर बन गया है। क्यों भाई? व्हाट्सएप हो गया, फेसबुक हो गया, इंस्टा हो गया, ट्विटर हो गया, लिंक्डइन हो गया, यूट्यूब हो गया, बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जिनके बिना हम लोग खुद नहीं रह पाएंगे। इंस्टाग्राम ना चले तो रील कहां से देखेंगे, फेसबुक ना चले तो हम लोग पब्लिक के बारे में कैसे जानेंगे, यूट्यूब ना चले तो क्लास नहीं कर सकते, ऐप ना चले तो भी क्लास नहीं कर सकते। ऐसे सोशल जो नेटवर्क्स हैं, सोशल जो हमारी मीडियाज हैं, वो इसी बेस पे ही वर्क करती है। बात समझ में आई? इसी बेस पर ही वर्क करती है। तो ये डेटा पब्लिशिंग हो सकता है, डीटीपी हो सकता है, डेस्कटॉप पब्लिशिंग, इसको हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं, डेस्कटॉप पब्लिशिंग के नाम से हम लोग इसको जानते हैं। तो ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो इसके अंदर आपकी आ जाएंगी। तो ये आपका क्या होता है, इसको हम लोग किसके नाम से जानते हैं, applications ऑफ कंप्यूटर के नाम से जानते हैं, जिसके बारे में बहुत अच्छे तरीके से आप जानते हो। क्लियर हो गया? इसके बारे में आप बहुत ही बढ़िया तरीके से जानते हो बिना किसी समस्या के। अगर आपको कोई भी समस्या होती है या आप कोई भी सुझाव देना चाहते हो, हाँ एजुकेशन में भी है आई, एजुकेशन में भी है, एजुकेशन भी आप इसमें लिख सकते हो, ध्यान रखना इस चीज को। तो इसमें कोई मतलब application में तो आप कुछ भी ऐड कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा जो चर्चित मामला है उसको ऐड करोगे तो ज्यादा बेहतर होगा, ज्यादा अच्छा होगा। बात समझ में आई? इस चीज को ध्यान में रखना। चलो बहुत अच्छी बात। अब हम लोग थोड़ा सा चलेंगे history of computer पे। देखो एक बात जान लो, history of computer कभी पढ़ाया नहीं जाता, ठीक है। history of computer क्यों नहीं पढ़ाया जाता, इसको भी थोड़ा सा आप जान लो, क्योंकि इसकी जो डेट होती है वो कोई भी क्लियर नहीं है। क्लियर? इसकी जो डेट है वो कोई भी क्लियर नहीं है, मतलब कोई क्लियरिफिकेशन है ही नहीं। और जब कोई भी क्लियरिफिकेशन नहीं है इसमें, तो किस हिसाब से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे? कोई ऑप्शन ही नहीं है कि क्वेश्चन पूछा जाए, और क्वेश्चन पूछने में समस्या होती है, तो जब समस्याएं होंगी तो प्रॉब्लम कहां सॉल्व करेंगे भाई, ऑप्शन ही नहीं है उनके पास। तो इस वजह से क्या है, history of computers ना तो क्वेश्चन आता है और ना ही इसमें पूछे जाते हैं, ध्यान रखना इस चीज को। और ना ये लोग किस बेस पे पूछेंगे, पूछ भी नहीं सकते, ठीक है। इसमें छोटी सी history है, जान लो बस, और इसमें ज्यादा जानने की भी जरूरत नहीं है। 1617 की बात है, एक व्यक्ति थे नेपियर बोन्स। कौन थे आपके? नेपियर बोन्स थे। इनका नाम आप लोगों ने सुना भी होगा, अगर कोई बुक वगैरह पढ़ी होगी तो इसमें भी आप लोगों ने जाना होगा। जिन्होंने दो काम करना शुरू किया था, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, प्लस और माइनस के नाम से जानते हैं। ये दो काम करना शुरू किए थे, कब किए थे? 2000 कह रहे हैं, 1617 ईस्वी में, यानी कि बहुत 100 साल पहले की बात हो रही है यहाँ पे, ध्यान रखना। और 1671 में एक लैब्रिटेंज कैलकुलेटर थे। कौन थे? 1671 में एक आपके लैब्रिटेंज कैलकुलेटर थे, जिन्होंने इनटू और डिवाइडेशन का भी यूज किया। किसका यूज किया? इनटू और डिवाइडेशन का भी इस्तेमाल किया इन्होंने, ध्यान रखना इस चीज को। और history में तो सैकड़ों वैज्ञानिक आए, सैकड़ों खोज किए, सैकड़ों चीजों के बारे में इन लोगों ने जाना, लेकिन यहाँ पे दो चार के बारे में हम लोगों को थोड़ा सा बस जानना है। जैसे अब इसके बाद तो बहुत लोगों ने आए, लेकिन अब सीधा हम लोग 1822 में चले। हमारे चच्चा आ गए, जिनका नाम क्या था, जिनका नाम आपने बहुत सुना होगा, चार्ल्स बैबेज की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? Charles Babbage. तो ये आपके जो है 1822 में आए और अल्जेब्रिक कैलकुलेशन करना शुरू कर दिया। क्या किया इन्होंने? अल्जेब्रिक कैलकुलेशन करना शुरू कर दिया। एल्जेब्रिक कैलकुलेशन विथ डेसिमल, ध्यान रखना इस चीज को, क्या है, विथ डेसिमल इन्होंने करना शुरू कर दिया और कोई ऑप्शन इनके पास नहीं था। तो ये 1822 की कहानी है। किसकी है जी, ध्यान समझना। 1822 में इन्होंने अल्जेब्रिक कैलकुलेशन विद डेसिमल करना शुरू कर दिया और 1833 में, कब, 1833 की बात कर रहा हूं, तो 1833 में इन्होंने एनालिटिकल इंजन बनाया। क्या बनाया? एनालिटिकल इंजन बनाया, एनालिटिकल इंजन को बनाया, ठीक है। और एनालिटिकल इंजन जो कि आपके, हम लोग कह सकते हैं कि ये आपका मैथमेटिकल कैलकुलेशन में आता है। किसके अंदर आता है? मैथमेटिकल कैलकुलेशन के अंदर आता है, ठीक है। किसके अंदर आता है भाई? मैथमेटिकल कैलकुलेशन के अंदर ये आपका आता है। तो इस तरीके से क्या है कि आपके मतलब हिस्ट्रीज हम लोगों ने देखा। एक और आपके व्यक्ति आते हैं जिनका नाम आपने सुना होगा, मार्क 1 आइकन कैलकुलेटर, जिन्होंने 1944 में जनरेट कर दिया था और उसके बाद आपका जनरेशन आ गया था। 1944 में कौन आया आपके? मार्क 1, जिन्होंने क्या किया? कैलकुलेटर बना दिया। और उसके बाद से क्या हुआ? उसके बाद से आपका ये देखो history हमने बहुत छोटे में बताया, ये history जो है हमने बहुत छोटे में बता दिया, क्योंकि इतने ही वैज्ञानिक इसमें नहीं थे, इसमें कई सौ वैज्ञानिक मिलकर के जो है काम किए थे इसी बेस पे, ठीक है, इसी बेस पे इन्होंने काम किया था। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये यही काम करते हैं और यही काम किए हैं ये लोग, तो लेकिन अब इनकी ना तो कोई डेट, अब ये भी डेट जो है ये भी फिक्स नहीं है, ये भी फाइनल नहीं है। इसको ये ना समझना कि ये जो डेट दे दी गई है ये बहुत अच्छी डेट है, ऐसा नहीं कि एकदम फिक्स एंड फाइनल डेट है, कोई फिक्स फाइनल डेट नहीं है कंप्यूटर की history में। इस वजह से कोई इसका जो है इतिहास है ही नहीं है, ना तो कोई इतिहास से फोकस करता है, ना इतिहास कोई जानने की कोशिश करता है। तो इस वजह से आप लोगों को भी इस पे बहुत ज्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं है, एग्जाम पर्पज से या किसी भी पर्पज से। बात समझ में आई? इससे अच्छा जो नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे वो होता है जनरेशंस ऑफ कंप्यूटर। क्या पढ़ेंगे? Generations of computer. अगर मैं generations of computer की बात करूं, अगर मैं generations of computer की बात करूं तो generations of computer में आपके 5 जनरेशंस आप पाए जाते हैं। कितना? There are 5 generations of computer. कितना? There are 5 generations of computer. 5 generations हम लोग कंप्यूटर को पढ़ना है, क्योंकि इसी 5 जनरेशन का मामला आता है और इससे 100% क्वेश्चन बनता है। चाहे वो BCA हो, चाहे वो O level हो, चाहे वो कोई भी कंपटीशन का एग्जाम हो या कुछ भी हो, हर जगह इससे क्वेश्चंस बनना तय होता है। यानी कि अगर हम लोग generation of computer की बात करें तो 100% गारंटी के साथ होता है कि इससे क्वेश्चन बनेगा। ध्यान रखना इस चीज को। तो हम लोग एक एक जनरेशन को जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले जानते हैं फर्स्ट generation ऑफ कंप्यूटर। क्या फर्स्ट जनरेशन की बात कर लेते हैं, ठीक है। अगर हम फर्स्ट जनरेशन की बात करें तो सबसे पहले इसके अंदर आता है आपका डेट। क्या आता है जी? सबसे पहले आता है डेट। और अगर हम डेट की बात करें तो कोई डेट फाइनल है ही नहीं है। अगर आप गूगल पे देखोगे 1940 से भी स्टार्ट है, 1942 से भी स्टार्ट, 1944 से भी स्टार्ट, 1945 से भी स्टार्ट है। तो कौन सा फाइनल मानोगे? कोई नहीं। हम एक जो है एग्रीगेट, एक अप्रोक्सीमेटली मान के चलते हैं कि भाई यही होगा। बात समझ में आई? इसी को मान के चलेंगे। तो यहां पे आपका जो डेट हम लोग नॉर्मली, मतलब अकॉर्डिंग टू my experience, हम लोग जो मान के चलते हैं वो 45 मान के चलते हैं। ये सोच के चलते हैं कि 1945 से 1956 के बीच में सबसे पहला generations of computer, first generation of computer को देखा गया, फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर को बनाया गया, फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर को इस्तेमाल किया गया। सबसे पहले की बात कर रहा हूं, ध्यान रखना इस चीज को। अगर मैं यही इसमें ये बात करूं कि कौन सी स्विचिंग टेक्निक का यूज किया गया, कौन सी स्विचिंग टेक्निक का यूज किया गया, तो कौन सी स्विचिंग टेक्निक का यूज किया गया, आप लोग सब लोग जानते हो इसके बारे में। वैक्यूम ट्यूब का यूज किया गया। किसका यूज किया गया जी? वैक्यूम ट्यूब का यूज किया गया कि आपका ये जो है वैक्यूम ट्यूब का यूज किया गया, वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल किया गया। क्लियर बात समझ में आ गई एकदम? इस चीज को आप ध्यान समझ लो, इस चीज को आप जान लो एकदम, ठीक है। और ये क्वेश्चन आता है, ये मैं हवा हवाई बात नहीं कर रहा हूं, विथ 100% गारंटी के साथ कह रहा हूं कि ऐसे क्वेश्चंस मार्केट में बनते हैं, चाहे वो कंपटीशन का एग्जाम हो, चाहे वो किसी डिप्लोमा का हो, चाहे वो किसी कोर्स का हो, हर जगह ऐसे क्वेश्चंस आपके बनने तय होते हैं। अगर मैं इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूं, किसकी बात करूं मैं? अगर मैं इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूं, इसमें जो है ऑपरेटिंग सिस्टम आपका जो होता है, इसको हम लोग कहते हैं बैच ऑपरेटिंग सिस्टम।
क्या होता है आपका? बैच ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल किया जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम आपका क्या होता है? बैच ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल किया जाता है। और इसमें अगर हम लोग लैंग्वेज की बात करें, किसकी बात करें? अगर इसमें हम लोग लैंग्वेज की बात करें कि कौन से भाषा का प्रयोग किया गया, तो भाई कंप्यूटर की जो सबसे पुरानी भाषा होती है, जो कंप्यूटर की सबसे पुरानी भाषा होती है, वो आपकी होती है कौन सी? Machine language. तो कौन सा यूज किया गया लैंग्वेज इसमें भाई? इसमें आपकी जो लैंग्वेज यूज की गई वो आपकी यूज की गई मशीन लैंग्वेज। कौन सी यूज की गई? मशीन लैंग्वेज का इस्तेमाल किया गया, ध्यान रखना इस चीज को। और इसके अगर मैं एग्जांपल्स की बात करूं, कौन कौन से कंप्यूटर्स आपके एग्जांपल्स हैं, तो आपने नाम सुना होगा ENIAC का सुना होगा, ठीक है, एडीवेक का नाम सुना होगा, UNIVAC का नाम सुना होगा। बात समझ में आई? ऐसे बहुत सारे कंप्यूटर्स हैं जिनका नाम आप लोगों ने सुना भी होगा और जाना भी होगा। तो ये आपका हो गया फर्स्ट generation of computer. और इसी के बिहाफ पे, इसी के जरिए, इसी रास्ते पे हमारे पांचों के पांचों जनरेशंस बनाए गए। ऐसा नहीं है कि कोई अलग है, वो अलग है, ये अलग है, ऐसा नहीं है। सब के सब सेम होते हैं, सब के सब बराबर होते हैं, सब के सब हम लोग जानते हैं, देखते हैं, सुनते हैं। ये हमारे generation of computers होते हैं। बात समझ में आ गई? हाँ। अब इसी के बाद जो हमारा दूसरा जनरेशन है, किसकी बात कर रहा हूं मैं? मैं सेकंड जनरेशन की बात करूं। किसकी बात करूं? सेकंड जनरेशन की अगर मैं बात करूं तो सेकंड जनरेशन में डेट क्या होगी? बस उसी से आगे बढ़ा लो तो 1956 से लेकर के 1964 तक, ये डेट आप एग्रीगेट मान के चलो 9-10 साल तक का, इससे ज्यादा का मान के चलना भी नहीं है हम लोगों को। यही हम लोग मान के चलेंगे कि मैक्सिमम यही डेट आपकी हो सकती है। बात समझ में आई? डेट 1956 से 1964 हो गया। अगर मैं बात करूं कौन सी स्विचिंग टेक्निक का यूज किया गया, तो आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि कौन सी स्विचिंग टेक्निक का यूज किया गया। तो हम लोगों का जो स्विचिंग टेक्निक का यूज किया गया था वो आपकी, हाँ पेपर ऑब्जेक्टिव होगा, ठीक है। कौन स्विचिंग टेक्निक का यूज किया गया था? आपका ट्रांजिस्टर्स यूज किए गए थे, क्योंकि चीजें थोड़ी सी अपडेट हुई, और जब चीजें अपडेट होती हैं तो अपडेटेड वर्जन या अपडेटेड इक्विपमेंट का यूज करते हैं हम लोग। तो क्या हो जाएगा आपका, उसको हम लोग कहते हैं कि ये आपका ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल किया गया। एकदम मामला क्लियर है, डन है ना? चलो बहुत अच्छी बात है। अगर मैं बात करूं इसमें स्टोरेज की, तो इसमें स्टोरेज जो है आपका वो मैग्नेटिक कोर यूज किया गया। कौन सा? मैग्नेटिक कोर यूज किया गया आपका स्टोरेज। क्लियर हो गया? क्या यूज किया गया भाई? मैग्नेटिक कोर यूज किया गया आपका किसमें? इसका स्टोरेज। हाँ चलिए जी, बहुत अच्छी बात। मैग्नेटिक कोर का यूज किया गया। और अगर हम बात करें इसमें कौन सी ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज किया गया, तो बैच ऑपरेटिंग सिस्टम और मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम सुना होगा। कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम आपका यूज किया गया? Batch operating system and multi programming operating system, operating system का यूज किया गया, ध्यान रखना इस चीज को। बहुत अच्छी बात है जी। हाँ, और लैंग्वेज तो वही है, लैंग्वेज तो हमारा वही है, क्योंकि सबसे पुरानी लैंग्वेज हमारी मशीन है। दूसरी हमारी क्या हो जाएगी? असेंबली लैंग्वेज का नाम आपने सुना होगा। किसका नाम सुना होगा? असेंबली लैंग्वेज, जिसमें कन्वर्टर कौन सा होता है? असेंबलर। तो इसमें कौन सी लैंग्वेज यूज की गई? असेंबली लैंग्वेज यूज की गई। ठीक है, कौन सी लैंग्वेज यूज की गई? असेंबली लैंग्वेज का यूज किया गया था, ध्यान रखना इस चीज को। और इसके मैं एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं, किसके, इसके मैं थोड़ा सा अगर मैं आप लोगों के एग्जाम्पल्स की बात करूं तो उसी से अपडेटेड IBM 1620, IBM 7094, क्या क्या यूज हुआ आपका? IBM 1620, IBM 7094, ठीक है। और भी बहुत सारे कंप्यूटर्स का यूज किया गया, जैसे CDC 1904 use किया गया, एटसेट्रा कर लो। तो ऐसे बहुत से कंप्यूटर्स का भी हम लोग यूज किए, ऐसे बहुत से भी कंप्यूटर्स को हम लोगों ने देखा यहाँ पे। क्लियर हो गया? ये आपका क्या हो गया? सेकेंड generation of computer हो गया। चलो, कोई भी अगर आपको समस्या होती है तो आप हमसे कमेंट के माध्यम से क्वेश्चन कर सकते हैं कि सर मुझे ये प्रॉब्लम है, मुझे ये देखना है, मुझे वो देखना है, मुझे ये टॉपिक नहीं समझ में आया, मुझे ये वर्ड नहीं समझ में आया। आप मुझसे बिल्कुल निश्चिंत होकर के क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, ठीक है, आपके कोई वो नहीं है। चलो अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट की बात करें तो नेक्स्ट आपका क्या हो जाएगा?
third generation of computer की बात करें, किसकी बात करें? थर्ड generation of computer की बात करें, तीसरे जनरेशन की। तो तीसरा जनरेशन क्या होगा? सबसे पहले हम बात करेंगे डेट की। किसकी बात करेंगे? डेट की बात करेंगे। तो यहां पे डेट 1964 से था, तो उसी को बढ़ा लीजिए, 1965 से कर लीजिए 1974 तक, बस अपने हिसाब से मैनेज करिए। और उसके बाद कौन सी स्विचिंग टेक्निक का यूज किया गया, कौन सी स्विचिंग टेक्निक का यूज किया गया? तो स्विचिंग टेक्निक की मैं बात करूं तो इसमें आपने नाम सुना होगा इंटीग्रेटेड सर्किट, जिसको हम लोग किसके नाम से जानते हैं? जिसको हम लोग आईसी के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं जी? जिसको हम लोग आईसी के नाम से जानते हैं। इंटीग्रेटेड सर्किट का यूज किया गया, ध्यान रखिएगा इस चीज को। हाँ भाई बिल्कुल जी, बिल्कुल बिल्कुल, ओके। और अगर मैं इसमें स्टोरेज की बात करूं, किसकी बात करूं? अगर मैं आपका स्टोरेज की बात करूं तो आपका इसमें यूज हुआ है मैग्नेटिक कोर। किसका यूज हुआ भाई? मैग्नेटिक कोर का यूज हुआ है। ध्यान रखना इस चीज को, किसका यूज हुआ है आपका? मैग्नेटिक कोर का यूज हुआ है। और मैं अगर इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूं तो remote process time sharing and multi programming, कौन कौन सा यूज हुआ है जी? Remote process time sharing and multi processing operating system की बात कर लो, ठीक है, मल्टी ऑपरेटिंग सिस्टम की बात कर लिया। यानी कि अब अगर हम बात करें इसमें कौन सी लैंग्वेज यूज हुई है, तो भैया उसके बाद जो आपकी लैंग्वेज आई वो कौन सी आई थी? High level language. क्या आया था आपका? हाई लेवल लैंग्वेज, ठीक है, ये आपकी लैंग्वेज आई। और दूसरा इसमें कुछ एग्जाम्पल्स भी देखो, एग्जाम्पल्स इसलिए मैं लिखवा देता हूं ताकि आप लोगों के डाउट्स क्लियर रहे। मान लो कभी भी क्वेश्चंस आ सकता है, ध्यान रखना। IBM 360 series था, IBM 370 series था, IBM 168 था। बात समझ में आई? IBM 360 series था, IBM 168 series है, फिर IBM 370 series, ये सारे सीरीज हैं, ध्यान रखना। ये आपके बनाए गए थे कौन से जनरेशन में, या आपके बनाए गए थे सब के सब फोर्थ जनरेशन में, यानी कि चौथे जनरेशन में, ध्यान रखना। हाँ बिल्कुल जी, संडे को क्लासेस नहीं चलती, संडे को ऑफ रहता है। मैंने ऑलरेडी आप लोगों को इंफॉर्मेशन दे दी है, आज मैं एक बार फिर से दे देता हूं आप लोगों को, ध्यान रखना इस चीज को। चलो बहुत अच्छी बात। नेक्स्ट की बात करें हम लोग थर्ड जनरेशन के बाद, तो अब हमारा आता है फोर्थ जनरेशन। कौन सा आता है जी आपका, कौन सा आता है आपका फोर्थ जनरेशन। और मैं फोर्थ जनरेशन की अगर मैं डेट की बात करूं तो ये आपका 1975 से लेकर के 1984 बोल लो, ठीक है, ये आपका जनरेशन डेट हो गया। लेकिन अगर मैं बात करूं इसमें कि कौन सी स्विचिंग टेक्निक का यूज किया गया, तो इसमें जो आपका यूज किया गया था वेरी लार्ज इंटीग्रेटेड सर्किट की बात कर रहा हूं। इसको हम लोग VLIC के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से? शॉर्ट फॉर्म में VLIC। या फिर एक चीज और, माइक्रो प्रोसेसर। किसके नाम से जी? माइक्रो प्रोसेसर के नाम से जानते हैं। या तो हम लोगों का ये आपका माइक्रो प्रोसेसर आएगा और या तो आपका VLIC आता है, जिसको हम लोग वेरी लार्ज इंटीग्रेटेड सर्किट के नाम से जानते हैं। ये आपका हमारा चौथा जनरेशन है, ठीक है। और अगर मैं इसमें स्टोरेज की बात करूं, किसकी बात करूं? अगर मैं स्टोरेज की बात करूं तो इसमें आपका जो स्टोरेज है वो आपकी सेमीकंडक्टर मेमोरी का यूज किया गया था। किसका यूज किया गया था आपका? सेमीकंडक्टर मेमोरी का यूज किया गया था, ध्यान रखना इस चीज को। और ऑपरेटिंग सिस्टम की अगर मैं बात करूं, देखो हर चीजें अपडेट हुई। हाँ बिल्कुल जी, बिल्कुल VLIC ही यूज हुआ है, बिल्कुल। अगर मैं ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूं तो इसमें तो सब आ गए थे, टाइम शेयरिंग आ गया था, रियल टाइम आ गया था, नेटवर्क आ गया था, एटसेट्रा कर लो, बहुत सारी यूज हुए, ध्यान रखना इस चीज को। और मैं इसमें अगर लैंग्वेज की बात करूं, भाषा की बात करूं, तो भैया वही HLL ही यूज किया गया, जिसको हम लोग हाई लेवल लैंग्वेज के नाम से जानते हैं। किसके नाम जानते हैं? हाई लेवल लैंग्वेज के नाम से जानते हैं। और इसके मैं एग्जांपल्स की अगर मैं बात करूं तो डेक 10, क्रे 1, डेक 10 और क्रे 1 जैसे कंप्यूटर्स भी आपके ये आता है क्वेश्चन में, ध्यान रखना, ये क्वेश्चन में पूछता है हमेशा से कि डेक 10 या क्रे 1 जैसे कंप्यूटर्स आपके बनाए गए या यूज हुए। क्लियर? ये यूज हुए थे, ध्यान रखना इस चीज को। और ये क्वेश्चंस अक्सर पूछता है, हमेशा पूछता है ऐसे क्वेश्चंस। हाँ हाँ बिल्कुल सही बात है। हाँ, इसी के अंदर ही C++ का यूज किया गया था, फोर्टन, C++ सब इसमें लिख सकते हो आप। एक लास्ट जनरेशन और देख लो आप लोग आज, एक लास्ट जनरेशन और देख लो आप। अगर मैं फिफ्थ जनरेशन की बात करूं तो सबसे पहले जो आपकी डेट होती है वो क्या होती है? 1985 टू टिल डेट, यानी अब तक 1985 से लेकर के अब तक जो यूज किया जा रहा है, यानी इस समय में भी अगर ये क्वेश्चन आपसे पूछे कि कौन सा जनरेशन यूज किया जा रहा है, तो एकदम क्लियरली समझ लो कि फिफ्थ जनरेशन यूज किया जा रहा है। बात समझ में आई? और अगर मैं इसमें थोड़ा सा बात करूं, स्विचिंग टेक्निक कौन सा यूज किया गया था या यूज किया जा रहा है, तो अल्ट्रा लार्ज इंटीग्रेटेड सर्किट के नाम से हम लोग इसको जानते हैं, जिसको हम लोग ULIC के नाम से भी जानते हैं। या फिर एक चीज और पूछ देता है कंपटीशन वगैरह में, एडवांस माइक्रो प्रोसेसर, ये भी या तो आप अल्ट्रा लार्ज इंटीग्रेटेड सर्किट लिखेंगे और नहीं तो आप एडवांस माइक्रो प्रोसेसर, ये दोनों ऑप्शंस हैं।
बात समझ में आई? ये आपके दोनों ऑप्शंस हैं, दोनों चीजों को हम लोगों को यहां पे देखना है। तो ये आपका क्या होता है, एडवांस माइक्रो प्रोसेसर कह सकते हो, या आपका अल्ट्रा लार्ज इंटीग्रेटेड सर्किट के नाम से भी इसको हम लोग जानते हैं। चलिए, बहुत अच्छी बात है। और अगर मैं बात करूं स्टोरेज की, किसकी बात करूं, स्टोरेज की बात करूं, तो स्टोरेज में आपका ऑप्टिकल डिस्क, क्या ऑप्टिकल डिस्क का यूज किया गया। और मैं अगर बात करूं कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम यूज किया गया, यानी हम जानना चाहें अगर कि कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम का भी इस्तेमाल किया गया, तो यहां पे आप लोग डाल सकते हैं कि भाई इस समय में जो सबसे एडवांस ऑपरेटिंग सिस्टम चल रहा है, जिसका नाम आप रोज सुनते हो कहीं ना कहीं फेसबुक पे या कहीं भी, बिल्कुल सही बात है, कोई कमेंट करके भी हमें बता रहा है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होता है। क्या होता है जी? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज होता है, ध्यान रखना, जिसको हम लोग एआई के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? एआई के नाम से जानते हैं। लेकिन इस समय में कौन सी भाषा का प्रयोग किया जा रहा है? तो किप्स। कौन सी किप्स? इसको हम लोग कहते हैं नॉलेज इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग सिस्टम के नाम से हम लोग जानते हैं। बात समझ में आई? ये आपकी लैंग्वेज। और इसमें अगर हम थोड़ा सा और चलें, एग्जाम्पल की बात करें, तो एग्जाम्पल में आपका आ जाएगा डेस्कटॉप, लैपटॉप, टैबलेट एटसेट्रा। ये सारे के सारे जो आपके एग्जाम्पल्स हैं वो इसी के अंदर आ जाएंगे। तो ये है आपका generations of computer. क्या है? Generations of computer. ध्यान रखना इस चीज को। अगर इसके बाद आपको कोई भी समस्या हो रही है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि सर हमें यहां पे प्रॉब्लम है। बाकी ये नोट्स मैं आज अभी अपलोड कर दूंगा पे आप लोगों के टेलीग्राम पे। हाँ, विंडोज 1984 में आया, 85 में, ध्यान रखना इस चीज को। विंडोज की बात अभी, विंडोज से क्या मतलब है यहाँ पे, विंडोज से क्या मतलब है यहाँ पे, वो तो ऑपरेटिंग सिस्टम की बात कर ली है अभी, लेकिन अभी यूज हम लोगों का 1995 से यूज हो रहा है मार्केट में हमारे इंडिया में, और 1998, 2000, 2002, फिर 2000 आपका 7, 2008, 2010, 2011, बहुत सारे विंडोज आए, ठीक है, ओके। तो चलिए फिर हम लोग कल मिलेंगे अपनी क्लास में एकदम एग्जैक्टली। सभी लोगों को बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।